हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. यदि आप 2025 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, बैचेस लॉन्च हो चुके हैं, बैचेस से जुड़ी हुई कोई भी डिटेल्स चाहिए आप हम नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, फी से डरना नहीं है। मैं हमेशा कहती हूं कूपन कोड में आप मेरा नाम श्रद्धा यूज़ करें, आपकी फ़ी कुछ ना कुछ हमेशा कम होगी, राइट। स्पेलिंग सही से देख लीजिएगा श्रद्धा की, यही स्पेलिंग यूज़ करेंगे तो ही आपको रियायत मिलेगी। अब क्वेश्चंस देखते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका कि इस पैसेज से बताइए कि इनमें से कौन सा बायोजियोग्राफिक जोन जो है एक्सप्लेन हो रहा है। अब यहाँ पे बता रहे हैं कि ये जो जोन है इसमें ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है जो इस जोन का वन थर्ड कवर कर रहे हैं। Two third of India's endemic plants ये एक्सक्लूसिवली इसी जोन में है, और ग्रिजल्ड स्क्विरल भी लिमिटेड है यही फ्यू फॉरेस्ट में। कुछ सेकंड के लिए पॉज कीजिए, करेक्ट आंसर क्या बनेगा? तीन आपके पास यहाँ पे चीजें आती है। पहला ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, इंडिया के majority two third endemic plants और ग्रिजल स्क्विरल भी इस जोन से जुड़ी हुई है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या है? एनवायरनमेंट और Geography से मिला के है ये कि आपको पता होना चाहिए Geography वाला ट्रॉपिकल एवरग्रीन भी और ग्रिजल्ड स्क्विरल के बारे में भी। तो करेक्ट आंसर है Western Ghats. See the moment it says ना ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, राइट, आप देखिए डार्क ग्रीन कलर में है, वैसे भी आपको जोन्स याद आ जाने चाहिए Geography से, राइट। अब यहाँ पे देखो ग्रिजल स्क्विरल भी आपके लिए एक पॉइंट हो सकता है, बिकॉज आपने grizzled squirrel wild life sanctuary के बारे में सुना होगा जो कि तमिलनाडु से जुड़ी हुई है, तो ये भी एक गिव अवे जो है हो सकता है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। Okay, now concerning economic activities, आपने होम शोरिंग के बारे में बताना है, है ना। टर्म्स न्यूज में होती है इकोनॉमिक Geography से जुड़ी हुई। चलिए देखते हैं। पहला है home shoring is a process that involves internal training and capacity development of new hirees by fintechs. It is a method of assigning monetary worth to unpaid tasks such as childcare. It is a strategy of moving industries close to coastal towns. It is an approach of employing workers who perform their duties remotely from an external office. तो टर्म बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, टर्म्स आपने याद रखनी है। यहां पे आंसर क्या है? डी, कि एक ऐसी अप्रोच है ऑफ एम्प्लॉइंग वर्कर्स जो अपना काम जो है एक्सटर्नल ऑफिस से रिमोटली कर रहे हैं। रादर अगर मैं आपको एग्जैक्टली बताऊं, ये एक ऑपरेशनल मॉडल है विद इन ऑर्गेनाइजेशन जहां पे एम्प्लॉइज अपने ऑफिशियल टास्क आइदर घर से या एक्सटर्नल ऑफिस से करते हैं, राइट। यहां पे एक असाइनमेंट लिखिए, आपने मुझे क्विनरी एक्टिविटीज और क्वार्टरनरी एक्टिविटीज में फर्क बताना है। एनसीईआरटी में दिया हुआ है quinary activities and quaternary activities में, ठीक है। चलिए अब ना एक हम यूपीएससी पीवाईक्यू देखते हैं कि जो कम्युनिटीज न्यूज में होती हैं वो पूछी यहां पर जाती है। फॉर एग्जाम्पल यहां पे आप देखिए कम्युनिटीज, राइट। अब देखिए कर्ड, बांग्लादेश, मधेशी, नेपाल, रोहिंग्या, म्यांमार।
राइट। तो इनमें से आपको करेक्ट बताना है, तो कुछ सेकंड के लिए पॉज कीजिए। करेक्ट ऑप्शन क्या है यहाँ पे? 2 एंड 3 ओनली। कर्ड की जब हम बात करेंगे ना तो आप देखोगे कर्डिस्तान से एसोसिएटेड होंगे, इसके लिए आप याद रखोगे टी आई आई एस। आप देखोगे ये जो कि, कि जब भी हम, अ, कर्डिस्तान की बात कर रहे हैं, ये कुछ जोन्स इन टर्की, अ, ईरान, इराक और सीरिया से जुड़े हुए हैं। टी आई आई एस याद रखोगे आप, राइट। मधेशी आप जानते हैं, नहीं भी जानते हैं तो, अ, इसको नोट कर लीजिए। ये जो नेपाल के तराई रीजन्स हैं, राइट, कैटेगोरिकली सेंट्रल और ईस्टर्न तराई रीजन्स, उनसे जुड़े रहते हैं। रोहिंग्यास किनसे जुड़े हुए हैं? म्यांमार से जुड़े हुए हैं। रादर आपने पढ़ा भी होगा कि म्यांमार के बाद ये बांग्लादेश के कॉक्स बाजार में बहुत ही ज़्यादा जो है, अ, पहुंच गए थे और उसके बाद बाकी जगहों की तरफ बढ़े, राइट। ऐसा कुछ न्यूज़ में देखा गया था जिस साल ये पूछा गया था। चलिए, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है आपका? मधेसी एंड रोहिंग्या। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपने इनकरेक्टली बताना है। रिसेंटली न्यूज में थे कि कुछ वेटलैंड्स जो हैं रामसार साइट्स जो हैं बन गई हैं। 5 न्यू वेटलैंड्स न्यूज में थे, उन्हीं से पूछा गया है ये। कुछ सेकंड के लिए पॉज कीजिए, राइट, ध्यान से पढ़िए और मुझे बताइए कि इनमें से इनकरेक्ट कौन है। रिसेंटली मनमीत नाम ने एक वीडियो भी बनाया था, मैं आपको दिखाऊंगी, राइट। तो इनमें से इनकरेक्ट कौन सा है? कुछ सेकंड के लिए पॉज कीजिए वीडियो को। इसमें इनकरेक्ट है डी, ये है आपका तमिलनाडु। तो इसका जो है आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, डायरेक्ट आपको पेपर में सवाल आ सकते हैं। और मैं आपको बता दूं मनमीत मैम ने एक इसमें वीडियो भी बनाया है, जरूर इस वीडियो को देखें, बहुत डिटेल में चीजें यहां पर एक्सप्लेन है। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका क्वेश्चन आता है व्हाट इज बायोप्रोस्पेक्टिंग। कुछ सेकंड के लिए पॉज कीजिए, देखिए इनमें से क्या ऑप्शन आना चाहिए। It is the investigation of plant and animal species to harness their genetic resources for the development of commercial products, और it pertains to unauthorized acquisition of biological material, or it's an ex situ treatment technology that utilizes biological processes to transform contaminants into low toxicity products, या फिर it is a remediation technique employing indigenous microorganisms to stimulate in situ aerobic biological activity. Terms आती हैं दोस्तों पेपर में, न्यूज में, होम शोरिंग पढ़ी हमने, बायो प्रोस्पेक्टिंग पढ़ी हमने, तो ये टर्म्स आपने याद रखनी। कोशिश यही होती है कि हर, अ, जो है क्लास में कुछ ना कुछ जो है इंफॉर्मेशन ड्रॉप किया जाए। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या है? ए। बायो प्रोस्पेक्टिंग क्या है? It is an investigation of plant and animal species to harness their genetic resources for development of commercial products, right. तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें। टर्म्स जो है आपको याद रखनी है, पेपर में टर्म वाले सवाल गलत नहीं करने। आई होप आपने चीजें सीखी हैं। हर बार कोशिश करते हैं कि हर क्लास में कुछ ना कुछ जो है आपसे डिस्कस करके जाए। पिछले वाले Geography के भी Pre-Mix देख लीजिएगा, बहुत कुछ हमने डिस्कस किया हुआ है, राइट। Prelims Crash Course के बारे में आप जानते हैं, आजकल Geography के लेक्चर्स चल रहे हैं, बहुत डिटेल में हम बात करते हैं बेसिक से एडवांस तक। आप इस कोर्स का पार्ट जरूर बने, आपकी पढ़ाई में मदद बहुत ज्यादा होगी।
और फी के लिए मैं हमेशा कहती हूँ कि आप मेरा नाम यूज़ कर सकते हैं। आप सोशोलॉजी का कोर्स लेना चाहते हैं, पॉलिटिकल साइंस, जनरल स्टडीज़, आप मेरा नाम कूपन कोड में यूज़ करें, आपको कुछ ना कुछ रियायत ज़रूर मिलेगी। That's all for the day. All the best, bye bye.